Hi everyone, welcome to my channel. So आज का वीडियो होने वाला है एक Short Top पर। सो इस वीडियो में आप देखेंगे उसकी कटिंग एंड स्टिचिंग को। तो वीडियो शुरू करते हैं।
सो, यहाँ पर मैंने लिया हुआ है 1.5 मीटर लाइनिंग और ये सिल्क फैब्रिक है कुछ इस तरह से, ये है 2 मीटर। सो, पहले हम लाइनिंग के ऊपर मार्क करेंगे। सो, कुछ इस तरह से मैंने लाइनिंग को लिया हुआ है, उसकी लंबाई है 18 इंच। तो अब हम यहाँ पर शोल्डर मेजरमेंट लेंगे। सो, मेरा शोल्डर मेजरमेंट है 14 इंच, तो उसका आधा आएगा 7 इंच, लेकिन मैं यहाँ पर हाफ इंच कम ले रही हूँ, तो मैं यहाँ पर 6.5 पर मार्क करूँगी। सो, अब हमें यहाँ शोल्डर से ही लेना है आर्म होल 6.5 पर, उसके साथ से ही आएगा बस्ट लाइन 10.5 पर। हमें यहाँ तक ही मार्क करना है, ये एक लूज टॉप है तो यहाँ तक ही मार्किंग होगी, बाद में यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगी। तो अब हमें यहाँ पर ये सारे पॉइंट पर लाइन ड्रॉ कर लेना है। सो, अब लूँगी मैं राउंड मेज़रमेंट। आपका राउंड मेज़रमेंट जो भी हो आप उसे 4 से डिवाइड करके लीजिए। सो, मेरा राउंड मेज़रमेंट है बस्ट एरिया का 34 इंच, तो उसका 4 से डिवाइड करने पर आएगा 8.5 इंच। सो, अब लूँगी मैं गले की मार्किंग। मैं गले की विड्थ ले रही हूँ 3 इंच और उसकी डीपनेस ले रही हूँ 3.5 इंच। सो, उसके साथ ही हमें बैक वाले गले को भी मार्क कर लेना है 2 इंच पर। अब हमें यहाँ पर एक बॉक्स ड्रॉ कर लेना है और फ्रंट एंड बैक के गले को साथ में ड्रॉ कर लेना है कुछ इस तरह से, और आर्म होल को भी ड्रॉ कर लेना है। सो, अब हमें ये पॉइंट से 3 इंच पर मार्क लगाना है। ये वाले पॉइंट से हमारी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगी यहाँ से। सो, अब हमें यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। सो, यहाँ पर मेरी ये मार्किंग पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं उसे कट कर लूँगी। सो, यहाँ नीचे की साइड में मैंने मेन फैब्रिक को रखा हुआ है। अब हमें यहाँ पर उसे कट कर लेना है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पर बैक वाले गले को कट करूँगी। सो, उसके बाद हमें यहाँ पर उसे अलग कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर फ्रंट वाले गले को अलग से कट कर लेना है। सो, यहाँ पर मैं अब फ्रंट वाले गले को भी कट कर लूँगी। सो, यहाँ पर मेरी ये कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम उसे स्टिच करेंगे। सो, यहाँ पर हमें पहले लाइनिंग को रखना है कुछ इस तरह से, और उसके ऊपर हम यहाँ पर मेन फैब्रिक को रखेंगे। ये वाले कपड़े को हमें उल्टा रखना है। सो, अब मैं यहाँ पर पूरे में पिन अप कर लूँगी। सो, कुछ इस तरह से मैंने ये दोनों पार्ट में पिन अप कंप्लीट कर लिया है। अब जहाँ पर भी ये पिन अप किया हुआ है वहाँ पर मैं सिलाई कर लूँगी पूरे में। सो, यहाँ पर मेरी ये सिलाई पूरी कंप्लीट हो चुकी है और मैंने एक पार्ट को पलटाते हुए सीधा कर लिया है और प्रेस कर दिया है। सो, अब हमें ये सीधे वाले कपड़े के शोल्डर को ये वाले शोल्डर को हमें इस वाले कपड़े के नीचे की साइड से यहाँ शोल्डर तक लेके जाना है। सो कपड़े को हमें पहले फोल्ड करना है कुछ इस तरह से। उसके बाद हमें ये सीधे वाले कपड़े को यहाँ पर रखना है और उसके शोल्डर को यहाँ से नीचे से शोल्डर तक लेके जाना है और पिन अप कर देना है। सो कुछ इस तरह से अब मैं यहाँ पर सिलाई कर लूँगी। सो यहाँ पर मेरी ये सिलाई पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर उसे पलटाते हुए सीधा कर लूँगी। सो ये वाले कपड़े को कुछ इस तरह से रखना है और नीचे के सीधे कपड़े को पकड़ते हुए खींच देना है। सो कुछ इस तरह से उसे खींच देना है। सो ये सीधा हो जाएगा। सो इस वाले मेथड से हमारी सिलाई कुछ इस तरह से आती है नीचे की साइड में। सो दूसरी साइड भी कुछ इस तरह से ही करना है। सो यहाँ पर कुछ इस तरह से मैंने उसे रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे की साइड में फ्रिल अटैच करेंगे। सो यहाँ पर मैंने ये स्ट्रिप कट की हुई है, उसकी विड्थ है सिक्स इंच और लंबाई आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग ले सकते हो। सो अब मैं यहाँ पर छोटी छोटी बॉक्स प्लेट को क्रिएट कर लूँगी। सो आप यहाँ पर कुछ इस तरह से ये सिंगल प्लेट्स भी रेडी कर सकते हो। सो यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से बॉक्स प्लेट को रेडी करूँगी। सो एक प्लेट्स को कुछ इस तरह से रखना है और दूसरी प्लेट्स को कुछ इस तरह से सामने की तरफ रखना है। सो कुछ इस तरह से ये प्लेट्स रेडी हो जाएगी। सो उसी प्रकार से मैं सारी प्लेट्स को रेडी कर लूँगी। सो यहाँ पर मैंने ये सारी बॉक्स प्लेट को रेडी कर लिया है। अब हमें उसे प्रेस करके सेट कर लेना है। सारी बॉक्स प्लेट को मैं सेट कर लूँगी। सो यहाँ पर मैंने ये प्रेस करते हुए उसे पूरा सेट कर दिया है। अब हमें उसे अटैच करना है। सो यहाँ पर अब मैं उसे अटैच करूँगी, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर साइड फिटिंग दे देना है यहाँ पर। सो कुछ इस तरह से मेरी ये साइड फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर उसे अटैच करेंगे। सो ये वाली प्लेट्स को कुछ इस तरह से रखना है और यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। सो यहाँ पर मैंने ये फ्रिल को अटैच कर लिया है। उसके साथ हमारा ये टॉप रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर मोती को स्टिक करूँगी। सो यहाँ पर मैंने ये मोती को लिए हुए हैं। सो मैं यहाँ पर उसे रखते हुए पूरा स्टिक कर लूँगी यहाँ पर। सो यहाँ पर मैंने ये सारे मोती को रखते हुए उसे ग्लू से स्टिक कर लिया है। उसके साथ हमारा ये टॉप रेडी हो चुका है। सो ये है Short Top का कंप्लीट लुक। आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.